कि अभी तक नोगों ने क्या पढ़ दिया है कि मालनों को यह एक पॉइंट के ए है रिसे कोईड़ के है एक्सपन और वाइवन क्लियर दूसरे कि इंडियों के बीच के जो दिस्टेंस होगी आधि रिश्टेंस बंड़ यह बना क्या होता है बताओ बोलो क्या होगा ये x2 minus x1 whole square plus y2 minus y2 whole square ठीक अगर हमान लो इसमें point क्या origin हो जाए क्या होगा है origin distance ठीक from origin तो उसकिस में क्या हो जाएगा under root x2 plus y2 clear है clear अब इसी continuation हमें आगे पढ़ेंगे ठीक एक formula है जिसे क्या बोलते है section formula क्या बोलते है section formula तो section formula है क्या चुलो देखते हैं ठीक और उसका यूज क्या होता है क्या से ठीक तो section formula basically ऐसे समझ लो कि कोई भी coordinate हो जाएगा यह यह क्या है coordinate ठीक और एक point है यह कहे P मान लो यह कहे P है ओके P है और एक दूसर point है यह यह point कहे Q मान लो यह कहे Q है मान लो P के coordinate कहा है X1 Y1 है ओके Q के coordinate कहा है X2 और Y2 और कहा जाए ठीक कि अगर यह P की प्लेन है प्लेन है तो यह प्लेन बन रहा है ठीक इसके जो लाइन P की डिश्टनस है इसको डिवाइड किया जाए किसी रिशियो में ठीक तो मान लो एक पॉइंट लेड़े रहे है यहाँ पर क्या लेड़े है M ठीक और जो इस लाइन को किस में डिवाइड कर रहे है M और N में डिवाइड कर रहे है ठीक तो जो पॉइंट निया पॉइंट है उसके coordinate मान लो कहा है एक्स और वाइ लिए तो कहा गया कि मालू के पी क्यों है यह प्वाइब दे गाय एक्सलिय तो दिये गया जो पी है उसे क्या है एक्सवन और वाइब नहीं है ठीक और क्यों क्या है एक्स तू और वाइटू है और इंदरों के बीच में कहीं पे एक पॉइंट आता है जिसको हम लोग क्या नाम दिये हैं और इसके पॉइंट मालों क्या है एक्स का वाई है जो इसको डिवाइट करता है किसको पीक्यू को इंटर्नली करता है किस रिशियो में इन एम इस्टू एन रिशियो एक लेख है नॉइस पर बहुत ज़दा रिश्टॉट हो रही है ज़्थो इसटूप सेइसे मिलाट करते हैं इसलिश्ट करते हैं यहां पर इसका सब्सक्राइब कि ये ये जोुन पइंटी है जाना है ये ये इसे से को मिला यतरे हैं है एसे सभी पॉंट को मिला देते हैं चलो कि अजहार बता दो यह पॉंट एह है कि ऊपर करेंटे अगर läuft कि माल लो इसको आर्वाल लेता है चटे क अश्रा कुटि Can कि यह ले लिया है यह जो यह दिख रहा है यह 90 डिगरी होगा और यह 90 डिगरी होगा इतना क्लेर है कि इसमें कोई आट तो नहीं है अब यह करते हैं अब एक बार बताना कि अगर यह डिस्टंस क्या है जो यह वाली है यह एक्सवन है कि नहीं यह एक्सवन है और जो एंड पॉइंट है यह क्या है यह हमने एम के जो एंड की कर्स्पोंडिंग एक्स एक्स है वही एम का होगा कर नहीं होगा तो यह जो ओर जिन से एंड है यह कितनी होगी यह कि अच्छा अब इसी प्रेकार से एक यह जी डिस्टंस पी वाली है यह दिख रहा है ठीक अच्छा जो ट्रैंगल है यह इसमें तो आव नेमिंग कर देते हैं चलो आ जाओ नेमिंग की बात करते हैं तो यह पॉइंट क्या माझ लो ऐस तो यह पॉइंट क्या हो गया है भी हो गया है क्लिर है ठीक है अभी क्या होगा कि जैसे हो जाएगा यह यह हो जाएगा वाइवन हो जाएगा ठीक और जो एम यह देग'S एम पांट के क्रिस्पांडिंग जाएगा यह जाएगा है कि तहुद लुदा थे कि उपांट का अ कि उपांट कोशिक करेंगा जाएगा यह कि इस्में नहीं तो अब एक बात बताना है ना सबसे में चीजें जो काम का है अपनी चीजे कि यहां कर देहां से देखा जाए तो ट्रेंगल देख रहा है पी एश और इम दिख रहे है अगल आगल पी एस और आम है के नहीं और दूसरे टांगल कौन सा एक टांगल अगर में हालेट करता हूं रुखो तो अगर देहां से देखो यह टांगल ही यह जी वहाला लेकर ने क्लेकर रही है दिखरा है टैंगल यह आला यह सर्ट एक टैंगल यह क्या हो गया है और दूसरे टैंगल यह एंग यह त्य verdi a क्या ची अगर एक सीधी लाइन कि टाला अट्याए च्छे हुर राइक टेट्याइट लां है अच्छा तो यह बत्ताव जो यह एंगल अगा बात तो यह इह आपता दो है इंगल कौंशा पी वाला है 6 पी सक्ट और यह जो एंगल दीख रहना यह वाला यह वाला यह दोनों एंगल में देखा जाए तो कौन से टाइंगल हो जाएगा कि एम कि पी एस एक कोल टू एंगिल क्यों एम भी होगा नियों बदाओ इतना क्लेर एक ने क्लेर है देखे में सब्सक्क्राइण क्यों इसे क्यों दूसे अंगिल हो सब्सक्राइब यह दोने बराबर होंगे क्यों होंगे क्यों होंगे क्योंकि यह 90 डिगरी है अब बता दो कि अगर दो टैंगल रिलें और दो अंगल बराबर हो जाएं तो यह क्या हो गया है है यह हो गया है कि अधिये हो गया है अधियर से मी लेरिटी अधियरिया होगया है क्ले रिखने के लिए रहे है मतलब क्या हूए इसको रिप्रें कर से करेंगे हैं कि ट्राइंगल था कौन सा पीएसम ठीक यह सिम्प्रिया रहे किस ट्रैंगल के इसको लिखती कैसे सिंग्ग कि ट्रैंगल M B और क्योंकि क्लिए रेकने के लिए रहे अब ध्यान से देखो अगर दुरें ट्रेंगल क्या सिंग क्या हैं जिमलर है तु डाइगराम थोड़ा लग बना लगाए कि अब बता दो जो चुट नीचल ट्रेंगल और जूपर ट्रेंगल है उसे कर्सपॉंडिंस में जो लिंद होगा उनका रेश्यो सेंग होगे नहीं हो ग यह दो ड्रेंगले को नहीं है तो यहाँ पर क्या है क्या है ट्रेंगल कौन सर्थ है यहां से क्या लग रहा है ने चील होगी PM upon में MQ होगा की नहीं होगा natural tangle upon में overall tangle अगर नहीं आ रहे तो डियाग्राम अलक्स में आ लेते हैं चलो आ जाओ जाओ देख लेते हैं अलक्से rectangle ही हो गया है है कि नहीं दूसरे tangle क्या हो गया ये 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 ना जी कहा है B जी Q और ये M ये कहा है S ये P और ये M clear है ये तो है कि नहीं है तो आभी क्या करना है ये एंगल के परावर ये एंगल था ये 90 डिगरी था और ये कहा है 90 डिगरी है तो पहले triangle में कौन से ले रहे है ये वाली दूसरे का ये हो गया है पहले का अगर ये लेंगे दूसरे का ये लेंगे पहले का ये तीन से लेंगे तो दूसरे कभी ये लेंगे ये क्लियर है तो अभी क्या हो जागा पी यम अपॉन में एम क्यूं इक्कॉल टू क्या हो जागा पी ये अपॉन में क्या होगा अपॉन में क्या होगा इतना एक नहीं है किसमें को जिक्कत नहीं है अच्छा एक बार बता दो अब जो पी एम है वो लेंगे कितनी दी गई है और आम क्यूम है और जो एम क्यू ant है ये क्यूशन बने दिया गया निध्या गया और तो अगर च्छाव क्यम झेडर ग तो अगर पी otherma तो यह क्या होगा है सबसे मेने कोई लिखी गई है क्लियर है अब किया है से लिए गया है अब इसमें मतलब क्या हुआ और जो हमें निकालना है अब एक बार सबस्क्राइब आ यजिए नियुक्त नहीं कि पूरे एक्स अधिये एक्स माइनिस एक्स नहीं हूगा पूरी एक्स है इडिक न बिता तो और आउल में इंद्ध कर दिस इस डियोग हुआ जोगा यह एड देखो यह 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 वह देखो पूरा एक्स्ट्यू होना है दוכऊ यह यह हो एक्स्ट्यू है मैनन Israelis X होगा है X4 minus X होगा . यहाज आया करने है कि X4 minus X X कहा से होगा यह क्या होगा X4 minus X होगा अच्छा है अब यह लंद कितने होगी यह होगा कितना होगा y2 minus y तो चुरू इसी को ही अलगला बुना देते साफ साफ चलो यह क्या है पी यह एस यह क्या है पी एस पी यह क्या है यह क्या है यह क्यों और बी यह इंगलेस के बराबर यह 90 तेकरी है अब बता दो जो पी एस होगा वो कितना होगा यह X minus X1 होगा नी होगा बता दो होगा यह सर एक X1 और M S कितना होगा यह होगा X2 minus X1 M S उपर Y और X उस पर ना यह होगा Y minus Y1 यह कितना होगा यह Y minus Y1 यह कितना है M यह कितना है N और Q भी कितना होगा यह होगा Y2 minus Y होगा Y1 नहीं यह पॉइंट किया है यह कितना है यह नहीं चला यह पूरा Y2 होगा यह कितना है यह Y होगा यह पॉइंट तो यह बदो को M के करस्पॉंडिंग यह कितना होगा X2 minus X होगा नहीं होगा बता दो देखो न M निकाला देखो M B equal to N R यह यह कितना होगा X2 minus X clear है तो यह हो गया है अब जो similar triangle लेका रहा है देख रहा है लेंथ उसमें हम लोगोंने क्या किया तीन लेंथ लिए थी यह लिए था यह लिए था यह लिए था और यह कितना दिया गए है यह M by N तो बरावर कर दिया है तो आब देखा जाए तो में तीन equation बच्ची किनी बच्ची कौन सी जो मैं highlight करूँगा यह वाली है किनी यह बच्ची है तो इस equation को लिखते हैं one by one ऊके चलवब आजाओ तो पहला क्या करते हैं Ps upon MB ले लेते हैं क्या करते हैं Ps upon MB पहले क्या लेते हैं Ps upon MB ेっकोल टू क्या होगा M upon n होगा नहीं कुछ पिताखे तो पीएस कितना ये खून ठीक एक्स माइनस एक्स वन और एंबी कितना है एंबी प्याल मात गिस्ट्रू मायनस एक है कि नहीं बता दो अब भूर देखो ना एंबी किया है X to my second X हाँ Equal to M upon N होग नहीं होगा Yes sir एक तो यह होगा ठीक और दूसरे क्या हो जाएग बराबर करेंगे तो दूसरे P एक QS लेएग, दूसरे MS ले लेते हैं MS upon में क्यों भी Equal to M upon N होग नहीं होगा MS कितना है पहले figure में क्यों भी कितना है वाइटु मैंने सुवाइट कॉल्टू है यहां तो कोई दिक्पत अब बता दो कोश्चों में जो करना था हम लों क्या करना था कि सेक्शन फाउना में जो पॉइंट था बीच का वो निकाला था निकाला था बता दो पी और क्यूं जाद करो कि पी पॉइंट दिये गये हैं क्यों पॉइंट दिया गया है और क्या निकालना था एम मतलब क्या निकालना है एक्सर वाइड निकालना है बोलो एक्सर वाइड निकालना है न तो अगर हाँ अगर एक्सर वाइड निकालना है ठीक तो अब इससे एक्स निकालना है तो जिसको निकालना हो उसको एक तरफ करते बागे से को दूसरे रफ करते हैं कि निकाल सकते हो एक्स निकाल सकते हो और इससे वाई निकाल पाऊगे निकाल पाऊगे हो अगर पहले में एक्स निकालना है तो एक्स निकालने के लिए क्या करेंगे क्रॉस मैंच स्कूननों एक सबत्तों इक घ्ल से एक सब्सक्रैइग Swiss C की का –स निकालना अभी सस्कों को निकालना एक स्कूं के निकालना एक सस्कूंध को होगा नहीं होगा अब पहले में क्या कुछ कॉमन लेख रहा है एक्स कॉमन लेख रहा है तो क्या बच जाएगा यहां पर है में प्लस एन एक्वाल टू एम एक्सटू प्लस एन एक्सवन तो इससे एक्स क्या जाएगा तो यहां पी X कितना आगे यह M X 2 प्लस N X 1 whole upon M plus N यहां तो कोई दिक्कत? नहीं अब चलो X आगया है अब जो दूसरे कंडिसें तो उसमें तो को Y दिख रहा है उसे से Y निकालते हैं तो क्रोस में रप्ले करो तो क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा N Y minus N Y1 equal to M Y2 minus M Y clear है? अब क्या हो जाएगा? जिसको निकालना है उसको एक तरफ करेंगे और बाग्य सबको दूसरे जाएप करेंगे तो क्या हो जाएगा? N Y उसको निकालना है उसको एक तरफ करेंगे का m y equal to m y2 plus n y1 होगा तो y इसमें क्या कमन होजाएगा y कमन होजाएगा क्या होगा m plus 1 equal to m y2 plus n y1 तो y क्या हो जाएगा m y2 plus n y1 upon m plus n clear ने clear है यहाँ थे कोई डाउट ठीक है अब यह चीच clear हो गया तो मतलब क्या हुआ कि कोई पॉइंट दिया जाए इसको यूज क्यासे करना है तक हो formula यूज क्या से करना है देखो दिए के एक्स ये के वाई ठीक और ये पॉइंट के एक पॉइंट पी है एक्स वन वाई वन दूसरे पॉइंट क्या है क्यों है एक्स टू वाई टू ठीक और इसको कोई लाइन जो है किस रेशियों में डिवाईड कर रही है एम और एन में तो ये जो इसके पॉइंट क्या होंगे ये एक्स का हम वाई होंगे clear इसको माल लो कुछी माल लो चोलो आर माल लेते हैं clear तो बताना कि यह point क्या होंगे clear अब सोच उसको कैसे करना है द्यान से देखोकर x निकालना हो। तो क्या करते हैं पहले जो point निकालना है जोनों की बीच में कही है ठीक तो जिस उसमें डिवाइड कर एक्स निकालना है तो पहला वाला M ले लिए ठीक और बाद का क्या होगा X की वैलू क्या होजाएगा पहला वाला M बाद की वैलू क्या है X2 है प्लस यह वाला हो गया अब बचा क्या अब क्या बचाएगा बता दो हाँ बचा एन तो जो बचा एन जब एन बचा है तो जब पहला एम की वैलू के हां जा रहे थे हम लोग एम क्यों ले रहे थे कि यह इंख रहे थे किस के साथ जाएगा यह जएगा सथ क्लेयर कि यह पूलियर है अभी क्या हो जाइगा एन एक्सटु और अपोंड में गया जाएगा यह लूँगा आगे कि नहीं आ रहा है यह खोगे तो वाई कभी वैसे होगा क्या हो जागा m y2 n y1 upon में m plus n आगे के नहीं आगे बिता दो अच्छा यह क्या होगा एंड के साथ x1 होगा यह पहला रेशियो और बात की वैलू बात का रेशियो पहले के ले रहे आगे यागे यूज करना इससे क्या बोलते हैं सेक्षिन फॉर्मॉला अब एक बात समझो सबसे में चीजी कि यहां द्यान सखो कि पॉइंट क्या यह पी है और क्यों कि बीच में कहीं रेशियो डिवाट क कि बीच में है तो मतलब क्या हो कि इस लाइन को इंटर्ण डिवाट कर रहा है मतलब कि कर रहा है एम और एंड में कर रहा है तेक अगर माल लो तेक यह क्या था है इंटर्ण डिथा अब मालो कहा जाए external section ratio मतलब क्या हुआ कि कोई जो पॉइंट दिया यह पी और क्यों वो उस लाइन के बाहर कहीं हो रहा है मतलब क्या कहना चाह रहा है मतलब करने चाहर है कि जो लाइन है यह है तो गया है पी है यह क्यों है ठीक इसके पहरे परण कहां लेए था हम लोग इसके बीच में कहने रहा है तो इस लाइन पर ना लेकि इस लाइन को आगगा जब बढ़ा जाए कहीं भी और है तो वो उस लाइन के बाहर कहीं point माना चाहिए clear है एक point मान लो r clear तो पहले point से यह r का जो ratio है वो मान लो m ratio में है ठीक और जो बाद वाला ratio है क्या है वो n है मतलब क्या हुआ यह m ratio में है और यह n ratio में clear रखने के लिए यह चीज हम्यार रखने आ रहे है तो इसके लिए फामला क्या हो जाएगा ध्यान साथ देखो m तो लेंगे लेकिन यहां पर क्या हो रहा है उसके पहले क्या था जो overall distance थी उपर वो m plus n को ब्रावर ठीक नहीं थी बता दो और यहां पर में क्या है क्या हो जाएगी जी लाइन की माइनस एक नहीं बता दो इस जी जो लाइन है कितनी है माइनस एक नहीं है मतलब क्या हुआ कि जो फॉमल में प्लस है यहां नीचे क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा तो एक्स्टरनल की बात की जाए ठीक तो क्या हो जाएगा एक्स की बात की जाए ठीक क्या हो जाएगा यह पहला वाला एम लेना है साथ में दूसरा वाला एक्स टू माइनस पहला रिश्यू इंट्रिम बाद वाला एक्स अपॉन में कि आ गिनन अ क्यों पहले एक्स इंट्रिम कर आ यह माइनस है अच्छ ठीक है जो पहले था मर्वाला है यह समय रहे प्लस होग यहाँ लिए पर उपर देखे प्लस है ना तो इसमें क्या था सोचो लाइन जो थी पी और क्यों के बीच में कोई पॉइंट ले रहे था आर जो इस लाइन को एम और एड़ी कर रही तो अगर देखा जा तो पूरा-पूरा कितना हो था एम प्लस इन हो रहा थे अगर पी आर किंदा तो अगर यह हैं तो यह बता दो पहरा जैसे वसे लॉजिक से कि एक्सटर्ण में क्या होगा कि मालो किया है पी है क्हों आंधर ले अन के बाहर लेंगे मतलब क्या हुआ यहां कहीं मालोब पॉइंट आ रहोगा क्लेर है और आरकर साथ होगा लाएन के मंदर के लैंड कोरके बढ़ाना पड़ेगा है कि नहीं तो जो पहला point P है इसके पहले कोश्च न हो जो point r दिया गया है वह रिश्यू क्या है था सब्सक्राइब तो और पियार कें दियागे है अधकुम सबारा किया है कर दॉसर पंट है किया है क्यू आरे में तải सब्सक्राइब, एक अधकुमी, लग्षा क्या है तो यहां वेकर फूर लेंट की बात की जाए ठीक तो यह कितना हो जाएगा यह माइनस न होगा यह माइनस आगा यह जाएगा भी बहुत नहीं जाएगा भी बहुत नहीं जाएगा भी आजए प्लस था अधित तो वाई क्या हो जाएगा एम पहला रिश्यू इंटू बात एक कॉर्णेट वाई टू माइनस पहला रिश्यू दूसा रिश्यू और पहला पॉइंट अपन में माइनस न यह बता दो यह फामला के लिए एकने के लिए रहे ले रहे हैं चलो आगे दिखते हैं तो फामला का यूज करना के नहीं आगे चलो अब हाँ एक कोश्चन करते हैं ठीक है अच्छे और समझो अगर कहा गया है ठीक कि एक्स्टरनल पॉइंट यह दिया गया है अगर मालो इन दोने को रिश्य वर्वन माल लो क्या माल लो वर्वन तो उस के समें मिड़ पॉइंट क्या हो जाएगा बता दो एंगें में एक्स यह क्या है वाइट यह पॉइंट क्या है एक्सटू यह क्या है लोग क्ये एक्स डीच्टड में लुए टुआ जो पॉइंट क्या निकलना है वो निकलना है during निकलना समझो अब बता दो अगर इसके रिश्य गेंग चैनला है तो एक्स क्या होजाएगा X2 x twor trabalh Tape O है एक्स है क्लियर है और ठीक वैसे वाई क्या हो जाएगा कि वाइवन प्लस वाई टूबाइट टू है क्लियर एक लेगने कले रहे कि अगर दोनों मिट पॉइंट हो यह वन इस्टु वन रिश्यू में हो तो पॉइंट क्या हो जाएंगे एक्स वन प्लस एक्स टूबाइट वाई टू और फिर वाई ब्लस वाई टूबाइट टू एक लेगने क्लियर है अब एक वावदाना है तो टिक क्या कि चुले कोशन करते हैं ठीक है क्या कोशन कह रहा है कोशन कर लेते चलो आजाओ क्या करें क्युक्त फाइंड दा क्यूंड दा क्यूंड अफ टूम अफ फाइंट थिक चुक्या करें विच डिवाईड बिच डिवाईड दा लाइन सिग्मेंट है जॉइनिंग द पॉइंट क्या हो गया है एक है फोर सिक्स है और दूसरा क्या है माइनस फाइफ और माइनस फॉर ठीक कैसा कर रहा है इंटर्नली कह रहा है इंटर्नली मतलब क्या हुआ प्लस वा लगेगा क्लेर नेकलेर रहे इंदर रिश्यो थ्री इस्ट्यू कहा गया है मतलब यहां पर क्या दिया गया इसको सॉल करने हो क्या करेंगे एंट दिया गया है थ्री इस्ट्यू ट्रेंट और जो पी है मानलो एक्सवन वाइवन यह क्या दिये गया है फोर शिक्स और जो क्यों मानलो इसको वह कैसे है एक्स टू वाइटू यह क्या देगे माइनस फाइफ प्रम माइनस फूर तो अगर इसका डाग्राम मनाया जाए कैसा बनेगा यह पॉंट कितना है यह पी कितना है यह 4,6 दूसरे क्या है माइनस फाइफ मानलो मानलो क्यों हो गया है ठीक और इन दोनों को जब जोड़ा जाएगा मानलो ऐसे जोड़ दिया गया से ठीक तो जोड़ने क्बद प्रम यह पॉंटर निकालना जो कि सेटोट क्या है थीन और दो में inspireCold 1 करने कर तो किससो करने मतलो कांगी चैनी आगा है यह 30 दिया गया है angry मतलब क्या हुआ है यहां पहला कोष्ट्राइब यह थे टोप्हो सिक्स्ध को से थ्रीवाला हो उस पॉइंट से पॉइंट निकालना ये निकालना है है क्या हो यह कि श्कावाइब क्लीर ंए रहा है यहां पिए इन चीज है समझने बात है इतना सम्याक नहीं आए कि जो लेंगे इसको फ्रीज होगी किसे होगी इस पॉइंट जो निकालना है यह यह दिखर है यह कि एप्ट एम पॉइंट से पी करें शुक्र था तीन का है चलो अगर इतना है तो फिक यह करना एक्सवाइन निकालना है इसमीं क्या लगेंगे एक्स्टेर्नल सेक्षिन फार्म लगेगा इसमें अच्छा हां इंटेर्नल लगेगा तो क्या हो जाएगा इसका एक्सक्राइगा एंटेर्नल प्लस एन एक्स होगा ऊच्छो में और फाइब प्लस एन एक्स होगा है एम आपता तो कितना है एक्स्टू कितना है minus 5 minus 5 plus N कितना है 2 ऐर x1 कितना है 4 upon में m plus N कितना है 3 plus 2 कितना ट न हो जाकर 5 टी5 15 और 2 कितना हो जागा यह कि पंद्रह में स्याट जागा सेवन माइनस का सेवन पर फाइफ यह क्या होगे एकस आ गया ठीक रूब वाई निकालना हो वाई क्या हो जाएगा एम वाई टू प्लस एन वाई वन अपॉन में एम प्लस एन एम कितना है थरी वाई टू कितना है माईनस फूर प्लस टू इंटू वाई वन कितना है वाई वन है माईनस फूर नहीं वाई वन कितना है 6 upon में M plus N कितना है 3 plus 2 प्रिक्या हो जगा 4, 6, 12 2, 6, 12 upon में 5 ती के हो गया Y कितना हो गया 0 clear है तो उसके में दग्या हो कि जो पॉर्डट कितने हो गया X के minus 1 by 5 Y कितना हो गया 0 तो पॉइंट क्या हो गया minus 7 by 5 0 clear है चैन्सर हो गया clear है इसके आगे अब लोग कोशन लगा जाएगा फिर बाके निश्क्रास में डिसक्स करते हैं ओके चलो कि हूँ आज करा से तीजिए वाट अब करते हैं आज आज आज